औरैया जनपद में पुलिस की कार के बोनट पर बैठकर रील बनाने का अब ट्रेंड बनता जा रहा है। अभी कुछ दिन पूर्व ही पुलिस की सरकारी जीप के बोनट पर बैठकर युवती का रील बनाने का वीडियो वायरल हुआ था। अब पुलिसकर्मी का वर्दी में सरकारी जीप के बोनट पर बैठकर रील बनाने का भी मामला सामने आ रहा है। आपको बताते चलें, उत्तर प्रदेश परिवहन विभाग ने एक आदेश जारी किया है। इसके मुताबिक राज्य का कोई भी व्यक्ति वाहनों पर अपनी जाति, नाम, गांव का नाम, ठिकाना और पदनाम नहीं लिख सकेगा। इस आदेश का उल्लंघन कार्रवाई की जाएंगी। अब देखने वाली बात यह है कि फफूंद थाने में तैनात सिपाही का बुलेट मोटरसाइकिल चलाते हुए रील बनाने का भी वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें बुलेट में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि बुलेट मोटरसाइकिल के आगे सरनेम लिखा हुआ है, जो कि बिना हेलमेट पहने यातायात नियमों की भी धज्जियां उड़ाई जा रही है। पिछले वर्ष ही सीएम योगी ने ड्यूटी पर पुलिस कर्मियों के सोशल मीडिया पर सक्रिय होने पर आपत्ति जाहिर की थी। ऐसे लोगों पर कार्रवाई के निर्देश भी दिए थे। पुलिस अधिकारियों ने उत्तर प्रदेश सोशल मीडिया पॉलिसी जारी की थी, जिसके बाद पुलिसकर्मियों को सख्त निर्देश दिए गए थे कि वर्दी में किसी प्रकार का वीडियो न तो बनाना है और न ही सोशल मीडिया पर साझा करना है। जनपद में एक पुलिसकर्मी की इंस्टाग्राम रील वायरल हो रही है। पुलिसकर्मी ने वर्दी में इस रील को बनाया है। इस संबंध में सीओ अजीतमल राममोहन शर्मा ने बताया कि अंडर ट्रेनिंग में बिधूना कोतवाली में तैनात सिपाही विवेक के द्वारा अज्ञानता में बनाई गई वीडियो रील में एडिटिंग का मामला सामने आया है। सिपाही द्वारा बनाए गए वीडियो में किसी ने एडिट करके सोशल मीडिया पर पेश कर दिया। जांच की जा रही है।
सर आइए विवेक का जो मामला है ट्वीट हुआ है ये क्या मामला है सर?
वार्ता करने पर आरक्षी विवेक कुमार पंजाल ने बताया कि जब मैं अंडर ट्रेनिंग पीएस बिधूना में विगत वर्षों में नियुक्त था, उस समय मैंने अज्ञानता में जो वीडियो बनाए उन्हीं को एडिट करके किसी ने पेश किया है, ट्वीट किया है। इस संबंध में श्रीमान अपर पुलिस अधीक्षक औरैया द्वारा जांच की जा रही है। बाद जांच अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी।